हेलो स्टूडेंट्स, पेपर आपके नज़दीक हैं, इसीलिए हिंदी और chemistry के और अदर सब्जेक्ट के भी लेक्चर डालते रहेंगे। आप डेली दो घंटे, एक घंटे जो भी टाइम है, आप यूट्यूब पर इन लेक्चरों को वॉच करते रहें। और आप लोग ये भी बताएँ आप कहाँ कहाँ से पढ़ रहे हैं, किस ज़िला से, किस गांव से। जो स्टूडेंट जिस स्थान से पढ़ रहा है वो कमेंट करके ज़रूर बताएगा कि कहाँ से वो वॉच कर रहा है वीडियो। तो आज हम तुम्हें ऑर्गेनिक chemistry के अंतर्गत aldehyde और ketone की रिएक्शन की डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले देखते हैं ऑर्गेनिक रिएक्शन के जो बैकबोन है वो मेन चीज़ें कौन हैं। तो मेन होते हैं सबस्ट्रेट। किसी सबस्ट्रेट पर जब कोई रिएजेंट अटैक करता है तो उसमें बाई प्रोडक्ट और प्रोडक्ट काय का फॉर्मेशन होता है, प्रोडक्ट एंड बाई प्रोडक्ट। किसी भी रिएक्शन को अगर सीखना है तो इन बातों पे थोड़ा ध्यान देना है। सबसे पहले कौन होता है, सबस्ट्रेट। सबस्ट्रेट हम यहाँ पर कार्बोनाइल कंपाउंड को डिस्कस करेंगे। कार्बोनाइल कंपाउंड ऐसे ऑर्गेनिक कंपाउंड हैं जिनमें कार्बोनाइल ग्रुप प्रेजेंट होता है, जिनमें carbonyl group C double bond O को हम कार्बोनाइल ग्रुप बोलते हैं। इस कार्बोनाइल ग्रुप में टू टाइप्स के कंपाउंड सम्मिलित हैं, aldehyde एंड ketone. अगर हम कार्बोनाइल ग्रुप की वन वैलेंसी को एल्काइल से और अदर वैलेंसी को हाइड्रोजन से सैचुरेटेड कर देंगे तो ये कार्बोनाइल कंपाउंड कौन सा हो जाएगा, aldehyde. और इसी कार्बोनाइल कंपाउंड को में हम सीओ ग्रुप को दोनों वैलेंसी एल्काइल रेडिकल से कंप्लीट करते हैं तो इसे हम बोलेंगे ketone. तो कार्बोनाइल कंपाउंड टू टाइप्स के हैं, फर्स्ट है aldehyde और सेकेंड है ketone. अगर हम यहाँ आर की वैल्यू सी एस थ्री शिफ्ट करते हैं तो ये एसिटल्डिहाइड हो जाएगा और इधर हम आर की वैल्यू शिफ्ट करते हैं तो ये एसीटोन हो जाएगा। तो आज हम किसकी रिएक्शन देखने वाले हैं, aldehyde एंड ketone की। <clears throat> तो aldehyde ketone की रिएक्शन देखना है तो इनमें हमें सबसे पहले कुछ रिएजेंट को लर्न कर लेना चाहिए। Aldehyde की मेन प्रॉपर्टी होती है nucleophilic addition reaction. Nucleophilic addition reaction वे हैं जिनमें न्यूक्लियोफिलिक रिएजेंट अटैक करते हैं। न्यूक्लियोफिलिक रिएजेंट को हम लर्न करेंगे तो सबसे इंपॉर्टेंट न्यूक्लियोफिलिक रिएजेंट है हाइड्रोजन साइनाइड, एच सी एन इसका फार्मूला है। Hydrogen cyanide H C N, H positive होगा, सी एन निगेटिव होगा, और यहाँ पे जब प्रोडक्ट बनेगा तो ये साइनोहाइड्रिन होगा। हाइड्रोजन साइनाइड जब कार्बोनाइल कंपाउंड पर अटैक करेंगे तो बनने वाला प्रोडक्ट साइनोहाइड्रिन होगा। ये अच्छे से देख लें। एनसीईआरटी अगर आप देखते हैं तो एनसीईआरटी का जो फर्स्ट क्वेश्चन है उसमें कुछ शॉर्ट नोट्स लिखवाए हैं, टेन टर्म दिए हैं, उनमें सबसे फर्स्ट सेकंड थर्ड पे इसी टाइप के शॉर्ट क्वेश्चन है, जैसे साइनोहाइड्रिन है, ऑक्साइम है, एसिटल, हेमी एसिटल। तो ये छोटे छोटे टर्म जो हैं, छोटे छोटे शॉर्ट नोट्स जो हैं, उन्हें हम समझाने की कोशिश कर रहे हैं और आप ध्यान से सुनते रहें और कमेंट करके बताते रहें। तो सेकंड नंबर पर है सोडियम बाइसल्फाइड। सोडियम बाइसल्फाइड का फॉर्मूला याद करना है N A H S O three. N A H S O three ये सोडियम बाइसल्फाइड है। जब ये कार्बोनाइल कंपाउंड पर अटैक करेगा तो सोडियम बाइसल्फाइड कंपाउंड का फॉर्मेशन होगा। हमें यहाँ पे ये जो टेबल आपको दिख रही है, इस टेबल को अच्छे से लर्न करना है। अपन को ये ध्यान रखना है कौन सा रिएजेंट कौन सा प्रोडक्ट जनरेट करेगा। थर्ड नंबर पे अल्कोहल है, फॉर्मूला है R single bond O H. Alcohol जब aldehyde ketone पे अटैक करेगा तो एसिटल और कीटल का फॉर्मेशन होगा। शॉर्ट नोट्स आ जाता है हेमी एसिटल एंड एसिटल, ध्यान दें। फिर आगे है इथिलीन ग्लाइकोल। इथिलीन ग्लाइकोल में क्या है, ये डाईहाइड्रिक एल्कोहल है, C H two H, C H two H, ये मोनोहाइड्रिक एल्कोहल है। इथिलीन ग्लाइकोल जब अटैक करता है कीटोन पे तो कीटल का फॉर्मेशन होता है। और फिफ्थ नंबर पे है अमोनिया। अमोनिया जब aldehyde ketone से अटैक करती है डिफरेंट प्रोडक्ट बनते हैं। डिफरेंट प्रोडक्ट का मतलब क्या होता है, देखो यहाँ अगर फॉर्मेल्डिहाइड पे अटैक करेगा ये तो यूरोट्रोपिन का फॉर्मेशन होता है। शॉर्ट नोट्स आ जाते हैं यूरोट्रोपिन पे। यूरोट्रोपिन का फुल नेम, एक अदर नेम देखें तो हेक्सा मिथिलीन टेट्राएमाइन भी है। हेक्सा मिथिलीन टेट्राएमाइन यूरोट्रोपिन। अगर यही अमोनिया एसिटल्डिहाइड पर रिएक्ट करेगी तो एसिटल्डिहाइड अमोनिया का फॉर्मेशन होगा, मतलब कि सबस्ट्रेट चेंज होने से प्रोडक्ट भी यहाँ चेंज हो जाएगा। अब आते हैं आगे, सेकंड नंबर की टेबल है। सेकंड नंबर की टेबल पर ध्यान दें, सेकंड नंबर की टेबल में कौन कौन से हैं। सबसे इंपॉर्टेंट है हाइड्रोक्सिल एमाइन। हाइड्रोक्सिल का मीन्स होता है ओ एच, एमाइन का मीन्स होता है एन एच टू। ये फॉर्मूला आपके सामने लिखा है hydroxyl O H amine N H two. अगर हाइड्रोक्सिल एमाइन aldehyde या कीटोन से रिएक्शन करेगी तो बनने वाले प्रोडक्ट का नाम होगा ऑक्साइम। ओटी में भी कई बार पूछ सकते हैं, इसलिए ध्यान रखना what is oxime. Oxime क्या है, तो ऑक्साइम क्या है, aldehyde ketone के एडिशन जो प्रोडक्ट होते हैं उन्हें हम बोलते हैं ऑक्साइम। उसके बाद देखो हाइड्राजीन बहुत ही सुपर रिएजेंट है, N H two single bond N H two. Hydrazine Wolff Kishner reaction में भी आता है हाइड्राजीन। हाइड्राजीन एक सुपर रिएजेंट है, N H two N H two. अच्छे से याद कर लो, हाइड्राजीन जब अटैक करेगा aldehyde ketone पे तो बनने वाले प्रोडक्ट का नाम होगा हाइड्राजोन। जीन काय में कन्वर्ट हो जाती है, जॉन में। ये फॉर्मूला याद करना बहुत ही जरूरी है क्योंकि इसी से अदर फॉर्मूला बने हैं। कैसे देखो, हमें एच को रिप्लेस करने के से सी सिक्स एच फाइव से, तो ये हो जाएगा फिनाइल हाइड्राजीन। तो हाइड्राजीन का अगर फॉर्मूला तुमने लर्न कर लिया तो फिनाइल हाइड्राजीन का भी फॉर्मूला समझ में आ जाता है। प्रोडक्ट कौन सा बनेगा, फिनाइल हाइड्राजोन। फिर उसके आगे देखो, इसी हाइड्राजीन में एच को हम किससे रिप्लेस कर दें, एमाइड ग्रुप से, C O N H two. Hydrazine के हाइड्रोजन को हम रिप्लेस कर रहे हैं एमाइड ग्रुप से, C O N H two, तो ये अगला रिएजेंट बन जाएगा सेमी कार्बेजाइड। सेमी कार्बेजाइड का फॉर्मूला देख लो ध्यान से, तो बनने वाला प्रोडक्ट क्या होगा, सेमी कार्बेजोन। मतलब ये है aldehyde ketone पर जब सेमी कार्बेजाइड का अटैक होगा तो सेमी कार्बेजोन का फॉर्मेशन होगा। अब है एमाइन, प्राइमरी एमाइन है आर एन एच टू, इसका अटैक होता है aldehyde ketone पे तो क्या बनता है, सिफ रिएजेंट्स। तो ये फाइव रिएजेंट जो है इनसे जो प्रोडक्ट बनते हैं उनमें कार्बन डबल बॉन्ड नाइट्रोजन होता है, इस ग्रुप को हम कहते हैं इमीन ग्रुप।
इमीन ग्रुप बोलते हैं, शॉर्ट नोट्स आ जाता है कभी कभी इमीन पे। ऐसी एक ग्रुप और आपने सुना होगा एन डबल बॉन्ड एन, जैसे एन डबल बॉन्ड एन को एजो ग्रुप कहते हैं, कपलिंग रिएक्शन में ये एजो ग्रुप वहाँ देखने को मिलता है आपको। और ये उसी प्रकार जैसे ये N double bond N azo group होता है, उसी प्रकार C double bond N imine group होता है। शॉर्ट नोट्स पूछ सकते हैं इमीन पे, थोड़ा ध्यान दें। <clears throat> तो इस प्रकार ये आपके टेबलें हो गई हैं। अब हम इसकी रिएक्शन समझाने, ग्राफ से रिएक्शन को समझाते हैं। देखो अब ये ग्राफ आ जाता है, यहाँ पर हम एसीटैल्डिहाइड को लेते हैं। तो देखो C double bond O carbonyl group है, इसमें हमने एक वैलेंस वन वैलेंसी को सी एस थ्री से अदर वैलेंसी को हाइड्रोजन से सैचुरेटेड किया, तो ये हो गया एसीटैल्डिहाइड। इसका आईयूपीएसी नेम है एथेनल। और हम एसीटोन की रिएक्शन देखेंगे तो सीओ साहब से दो सी एस थ्री जोड़ देंगे तो ये एसीटोन हो जाएगा। एसीटोन को हम कीटोन भी बोलते हैं। तो हम एसीटैल्डिहाइड के अकॉर्डिंग आपको एक्सप्लेन करेंगे। एसीटोन को आप इसी के कॉपी करके अपना दूसरा ग्राफ बना लेंगे। तो देखते हैं ग्राफ से रिएक्शन किस तरीके से होती है। तो <clears throat> देखो ये अपना सबस्ट्रेट है एसीटैल्डिहाइड। यहाँ पे जो एरो पे है ये रिएजेंट लिखेंगे, वो इस साइड जो बन रहे हैं वो प्रोडक्ट है। रिएक्शन किस तरीके से होती है आपको पहले ही बता गया है कि सबस्ट्रेट पर जब रिएजेंट का अटैक होता है तो क्या बनता है, प्रोडक्ट। यहाँ पे एडिशन रिएक्शन है। एडिशन रिएक्शन कौन सी है? एडिस न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन है। एडिशन रिएक्शन का मीन्स होता है कि टू कंपाउंड अटैच होकर ओनली वन प्रोडक्ट का फॉर्मेशन करेंगे, इसमें कोई अदर प्रोडक्ट नहीं होगा। देखते हैं ये जैसे हाइड्रोजन साइनाइड का जब अटैक करेंगे तो पाई बॉन्ड ब्रेक हो जाएगा, ये निगेटिव और ये पॉजिटिव हो जाएगा। कार्बन पॉजिटिव है और ऑक्सीजन यहाँ पे निगेटिव है। एस सी एन का जैसे ही अटैक होगा तो एच पॉजिटिव है तो कैसे अटैच होगी, ओ से, और सी एन का ऐसे कार्बन से अटैच होगा। तो यहाँ इस प्रकार प्रोडक्ट बन जाएगा हाइड्रोजन साइनाइड साइनोहाइड्रिन। कौन सा साइनोहाइड्रिन होगा? एसीटैल्डिहाइड साइनोहाइड्रिन। लैंग्वेज कैसे बनाएंगे? यहाँ से बनाएंगे acetaldehyde react with hydrogen cyanide to give acetaldehyde cyanohydrin. अगर हम यहाँ एसीटोन लेते तो हम एसीटोन साइनोहाइड्रिन लिख लेते। अगला देखो सेकेंड रिएक्शन। सेकेंड रिएक्शन अगर हम देखते हैं तो एसीटैल्डिहाइड पे जब सोडियम बाइसल्फाइड, सोडियम बाइसल्फाइड में H पॉजिटिव है तो ये H जो है O से अटैच हो जाएगा और बचा हुआ पोर्शन SO3 यानी कार्बन से अटैच हो जाएगा, तो बनने वाले प्रोडक्ट का नाम होगा सोडियम बाइसल्फाइड कंपाउंड। ये सभी न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन है। फाइव एग्जाम्पल जो है वो सेम होते हैं। अगली रिएक्शन देखते हैं थर्ड पे, एल मोनोहाइड्रिक एल्कोहल का अटैक। हम एल्डिहाइड पे काय का अटैक कर रहे हैं? मोनोहाइड्रिक एल्कोहल। किस तरीके से होगा? इसमें H पॉजिटिव है एल्कोहल का, O नेगे, O नेगेटिव पोर्शन है। जैसे ये बॉन्ड ब्रेक होगा O नेगेटिव और C पॉजिटिव, तो O से क्या अटैच होगा? H, और ये OR का ऐसे अटैच होगा C से। तो उसको हमने ये देखो अटैच कर दिया, C से हमने OR को अटैच कर दिया और हाइड्रोजन को हमने O से अटैच कर दिया। तो बनने वाला जो एडिशन प्रोडक्ट है उसका नाम है हेमी एसिटल। शॉर्ट नोट्स आ जाता है what is hemi acetal, तो हम लिख देंगे acetaldehyde react with monohydric alcohol to give hemi acetal.
हेमी एसिटल पर फर्दर रिएक्शन हम एल्कोहल की कराते हैं तो एल्कोहल का एच, इसका ओ एच वाटर रिमूव हो जाता है और ये ओ आर इससे अटैच हो जाता है। बनने वाले प्रोडक्ट का नाम होता है एसिटल। तो इस प्रकार शॉर्ट नोट्स पूछे गए हैं, हेमी एसिटल एंड एसिटल। कई बार क्वेश्चन आए हैं what is hemi acetal and acetal. आगे देखो, हम एसीटोन ले रहे हैं, aldehyde को थोड़ा छोड़ रहे हैं, हम एसीटोन पे अटैक कर रहे हैं किसका, इथिलीन ग्लाइकॉल। इथिलीन ग्लाइकॉल एक डाईहाइड्रिक अल्कोहल है, फॉर्मूला देख लो C H two H C H two H. Ethylene glycol के जो हाइड्रोजन है, एक एच इसका, एक एच इसका, और एसीटोन का जो ऑक्सीजन है ये क्या रिमूव हो जाता है, एच टू ओ। जब ये एच टू ओ रिमूव हो जाता है तो ये C H two O, C H two O portion जो है ये राइट साइड से अटैच हो जाता है कार्बन से, और ये बनता है इथिलीन ग्लाइकॉल कीटल। कीटोन यहाँ पार्टिसिपेट कर रहा है, सो यहाँ नाम रखा गया कीटल। एसिटल्डिहाइड पार्टिसिपेट कर रहा था तो नाम रखा गया एसिटल। तो एसिटल और कीटल पर शॉर्ट नोट्स हैं, ध्यान दें। अमोनिया की रिएक्शन कराते हैं तो अमोनिया की रिएक्शन में देखो हाइड्रोजन जुड़ जाता है ऑक्सीजन से और एन एच टू ग्रुप जुड़ जाता है कार्बन से, तो ये बनता है एसिटल्डिहाइड अमोनिया। ये फाइव रिएक्शन एक ही जैसी हैं, एडिशन रिएक्शन है, पढ़ी हुई रिएक्शन है, थोड़ा शॉर्ट में समझनी है बस। अब सेक्शन बी स्टार्ट हो रहा है। सेक्शन बी में अपन सबसे पहले देखते हैं हाइड्रोक्सिल एमाइन की रिएक्शन। ये फाइव रिएक्शन फिर एक जैसी हैं। सेक्शन बी स्टार्ट हो रहा है, इन सभी में ये कंडेंसेशन रिएक्शन है। कंडेंसेशन का मतलब है यहाँ पर वाटर का मॉलिक्यूल रिमूव होगा। जब टू मॉलिक्यूल अटैच हो और वाटर का मॉलिक्यूल रिमूव हो जाता है तो उस रिएक्शन को हम कंडेंसेशन रिएक्शन बोलते हैं। तो ये कंडेंसेशन है, एडिशन की है, उसी का एक पार्ट है। तो ये देखो जो हाइड्रोक्सिल एमीन है NH2 और OH, aldehyde का ऑक्सीजन और हाइड्रोक्सिल एमाइन का हाइड्रोजन, ये H2O remove होगा तो ये एल्डिहाइड का पोर्शन बचेगा H C H three C double bond. इस डबल बॉन्ड से ये N O H group attach हो जाएगा, बनने वाले प्रोडक्ट का नाम होगा एसिटल्डिहाइड ऑक्साइम। ध्यान रखना है, हाइड्रोक्सिल एमाइन जब अटैक करेगा एल्डिहाइड पर या कीटोन पर तो बनने वाले प्रोडक्ट का नाम ऑक्साइम होगा। अगर यहाँ एसिटल्डिहाइड अटैक कर रहा, एसिटल्डिहाइड पर अटैक हो रहा है तो एसिटल्डिहाइड ऑक्साइम। कुल मिला के यहाँ फॉर्मूला पे ध्यान देना है। हाइड्रोक्सिल एमाइन का अटैक होगा तो क्या बनेगा, ऑक्साइम। इस बात का ध्यान रखें, क्वेश्चन कई बार आया है, व्हाट इज ऑक्साइम. तो अपन क्या लिखेंगे, acetaldehyde react with hydroxyl amine to give oxime. इसी प्रकार अगली रिएक्शन है हाइड्राजीन। तो हाइड्राजीन का फॉर्मूला हमें पता है N H two N H two. Hydrazine जब अटैक करेगा तो बनने वाला प्रोडक्ट होगा हाइड्राजोन। अब एल्डिहाइड की ऑक्सीजन और इसकी H two, H two remove हो जाएगा, ये N single bond N H two ये अटैच हो जाएगा डबल बॉन्ड से यहाँ, तो ये हो जाएगा एसिटल्डिहाइड हाइड्राजोन। तो हाइड्राजीन अटैक करेगा तो क्या बनेगा, हाइड्राजोन। बिल्कुल सेम रिएक्शन फिर है फिनाइल हाइड्राजीन। हाइड्राजीन के जगह हमने अब क्या ले लिया है, फिनाइल हाइड्राजीन। तो फिनाइल हाइड्राजीन का H2 और एल्डिहाइड की ऑक्सीजन क्या रिमूव होगी, H2O, और ये वाला पोर्शन पूरा का पूरा जो दिख रहा है वो अटैच हो जाएगा डबल बॉन्ड से, और बनने वाले प्रोडक्ट का नाम होगा फिनाइल हाइड्राजोन। तो हाइड्राजीन जब अटैक करेगा तो फिनाइल हाइड्राजोन बनता है, आगे देखते हैं सेमी कार्बेजाइड। सेमी कार्बेजाइड का फॉर्मूला देखो, हाइड्रोजन से ही बनाया था हमने, एच हटा के हमने क्या जोड़ दिया था, एमाइड ग्रुप, तो ये बन गया था सेमी कार्बेजाइड। सेमी कार्बेजाइड का जब अटैक होता है तो क्या बनता है, सेमी कार्बेजोन बनता है। ये भी रिएक्शन बिल्कुल सिंपल है। सेमी कार्बेजाइड का हाइड्रोजन, एल्डिहाइड का ऑक्सीजन, एच टू रिमूव होगा और ये पूरा पोर्शन डबल बॉन्ड से अटैच हो जाएगा, बनने वाला कंपाउंड होगा सेमी कार्बेजोन। लास्ट रिएक्शन है R single bond N H two, तो यहाँ देखो R single N H two primary amine है, प्राइमरी अमाइन की हाइड्रोजन, एल्डिहाइड की ऑक्सीजन, वाटर रिमूव होगा एच टू ओ और डबल बॉन्ड से अटैच हो जाएगा सिफ रिएजेंट। कई बार पूछा गया what is Schiff reagent, तो एल्डिहाइड और प्राइमरी अमाइन के जो एडिशन प्रोडक्ट होते हैं उन्हें क्या बोलते हैं, सिफ रिएजेंट। और ये सभी एग्जाम्पल जो फाइव देखे हैं उनमें हमें क्या देखा, कार्बन डबल बॉन्ड नाइट्रोजन है, इसको हम कहते हैं इमाइन। तो ये सभी कंपाउंड कैसे ग्रुप के हैं, इमाइन कंपाउंड के हैं। इस प्रकार आपने देखा ये एडिशन रिएक्शन टेन थी, एल्डिहाइड और कीटोन की टेन एडिशन रिएक्शन थी, कौन सी थी, न्यूक्लियोफिलिक एडिशन। aldehyde ketone की अगर अच्छे से स्टडी करना है तो aldehyde ketone को फोर सेक्शन में डिवाइड कर लो। पहला सेक्शन न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन, अगला सेक्शन आएगा वो होगा ऑक्सीडेशन रिएक्शन। ऑक्सीडेशन रिएक्शन में दो रिएक्शन सुपर हैं, एक है तुम्हारी टॉलेन रिएजेंट और दूसरी रिएक्शन है फेलिंग टेस्ट। ये ऑक्सीडेशन में दो कर लेंगे। अगला तीसरा सेक्शन होगा वो रिडक्शन का होगा। रिडक्शन में कौन कौन से रिडक्शन इंपॉर्टेंट है सुन लो इस साल के लिए, Wolff Kishner reduction, Clemmensen reduction, ये दो सुपर रिडक्शन है। तीसरे नंबर पे आप कर सकते हो लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड से रिडक्शन। तो इस तरीके से थ्री रिडक्शन हो जाएँगे। तो ऑक्सीडेशन, रिडक्शन, एडिशन और लास्ट में आते हैं name reaction, condensation name reaction. कौन कौन सी रिएक्शन इस साल के लिए इंपॉर्टेंट है कंडेंसेशन में? सबसे सुपर है एल्डोल कंडेंसेशन, इसे तो लॉक ही कर लें। एल्डोल कंडेंसेशन और क्रॉस एल्डोल कंडेंसेशन बहुत ही सुपर है इस साल के लिए। ये दोनों रिएक्शन अच्छे से तैयार कर लेंगे, aldol and cross aldol condensation. फिर इसके आगे चलते हैं नेम रिएक्शन में, तो कैनिजारो रिएक्शन सुपर है। कैनिजारो रिएक्शन अच्छे से कर लें, इसके टू एग्जाम्पल तैयार करें, एक बेंजल्डिहाइड का और एक फॉर्मेल्डिहाइड का। कैनिजारो रिएक्शन से थोड़ा आगे बढ़ते हैं नेम रिएक्शन में, तो इसमें आगे और कौन सी रिएक्शन आप इसे तैयार कर सकते हैं, तो यहाँ पे carboxylic एसिड की कोलबे की इलेक्ट्रोलिसिस, कोलबे की इलेक्ट्रोलिसिस रिएक्शन बहुत ही सुपर है। carboxylic एसिड में ही एच बी जेड रिएक्शन है, जिसका फुल फॉर्म है Hell Volhard Zelinsky reaction, H B Z reaction भी बोलते हैं। ईस्टिफिकेशन, ड्यूमा रिएक्शन या डिकार्बोक्सिलेशन, शिमिट रिएक्शन, ये कार्बोक्सिलिक एसिड की सिक्स नेम रिएक्शन है, उन्हें लर्न कर लें। इस तरीके से आप एल्डिहाइड, कीटोन और कार्बोक्सिलिक एसिड को कंप्लीट कर सकते हैं। ठीक है, लेक्चर में कमेंट्स जरूर करें, आप लोग किस सिटी से हैं, कहाँ से पढ़ रहे हैं। Thank you.